दोस्तो तोराई की सबजी बहुत स्वाधिस्ट और पॉस्टिक होती है। तोराई की खास बात ये है कि इसमें काफी मात्रा में पानी होता है। तोराई के सेवन से पत्री धीरे धीरे गलती है और समाप्त हो जाती है। तोराई में काफी मात्रा में फाइबर होता है। इसके अलावा इसमें विटामिन C, ट्राइबोफलेविन, जिंक, थियामिन, आयरन और मैगनेशियम होता है। इसलिए इसे खाने से किड़नी की पत्री के साथ-साथ अन्यरोग समाप्त हो जाते हैं। किड़नी की पत्री के लिए तोराई को मिकसर में पीश कर इसका रस निकाल लें। और घाए की दूद में मिलाकर इस रस को पिहें। रोज दो बार पीने से आपकी पत्री तेजी से गलना शुरू होती है और कुछ दिन में समाप्त हो जाती है लगाता तोरई का सेवन करना सेहत के लिए बहुत फायदे मन्द होता है तोरई रक्त शुद्धी करना के लिए बहुत उप्योगी माना जाता है साथ ही ये लिवर के लिए भी गुणकारी होता है पीलिया होने पर अगर रोगी की नाक में दो बुन तोरई के फल का रस डाल दें तो नाक से पीले रंग का द्राव बाहा निकलता है जिससे पीलिया रोग जल्दी समाप्त हो जाता है एक तोरई में लगभग 95% पानी और कीवल 25% कैलोरी होती है जिससे वजन नहीं बढ़ता है इसमें संत्रिप्त वसा और कॉलेस्टरॉल की भी बहुत ही सीमित मात्रा होती है जो वजन कम करने में सहायक होती है तोरई में वीटा कैरोटीन पाये जाता है जो नेत्रिद रिष्टी बढ़ाने में मदद करता है अगर आप अपनी आँखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं तो अपने आहार में तोरई को शामिल करें तोरई बलड और यूरीन दोनों में शूगर के स्थर को कम करने में मदद करती है इसलिए ये डाइबिटीज की रोगयों के लिए फायदे मंद होती है तोरई में इंसुलिन की तरह पैप्टाइट्स पाय जाते हैं इसलिए इसे डाइबिटीज नियंतरन के लिए एक अच्छी उपाय के तौर पर देखा जाता है इसलिए सबजी के तौर पर इसके इस्तिमाल से डाइबिटीज में फायदा होता है